हां तो ये कहानी ना मेरे कॉलेज लाइब की है उन दिनों मैं जस्ट कॉलेज में गया ही था वह मुझे कोई नहीं जानता था पूरा कॉलेज मेरे लिए नया था पहले दिन एक लड़का मुझे मिला हम दोनों के सब्जेक्ट सेम थे अब कुछ दिन उसके साथ गुजारे हमारी अच्छी घाजी दोस्ती हो गई चलो उसका नाम इस वीडियो में शैंपू रख देते हैं हां तो शैंपू और मेरी अच्छी दोस्ती हो गई पर कुछ दिनों के लिए वो गाउँ चला गया इसलिए कॉलिज नहीं आया मुझे बड़ा अकेला फील होने लगा शैंपू का भी मेरे सिवा कोई दोस्त नहीं था मेरा भी शैंपू ही दोस्त था अब हुआ ये कि इन बिट्विन मुझे एक और लड़का मिल गया उसके साथ भी अच्छी दोस्ती हो गई उसका नाम टेंपू रख लेते हैं हाँ तो जब शैंपू वापिस आया तो मैंने उसकी और टेंपू की बात करवाई अब हम तीन दोस्ते मैं शैंपू और टेंपू हम तीनों की दोस्ती बड़ी लाजवाब थी मुझे सब अच्छा लगता था हम साथ में बंक मारते घूमने जाते नएने प्लेसिज एक्स्प्लोर करते मुझे बहुत सही लगने लग गया था हमारा वटसेप गूरूप भी बना था इंस्टा फिस्बूक पर हम सेल्फी अप्लोड करते थे साथ कॉलिज जाते एक दूसरे का मजाक उडाते मतलब प्रॉप पर एक अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी हालांकि शेंपू की एक गलत आदत थी वो नशा थोड़ा ज्यादा करता था मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं थी उसने कई बार हम दोनों को आफर भी किया लेकिन हम दोनों मुकर जाते थे समय जलता रहा और एक दिन उनका दारू पीने का प्लैन बन गया अब मैं ये नहीं कहता कि मैं महान हूँ हाँ होंगी मुझे में बहुत सी खामिया पर मैं नशा बिल्कुल पसंद नहीं करता मेरे स्कूल टाइम से ही मेरे बहुत से नशेडी दोस्त रहे हैं पर उन्होंने कभी मुझे फोर्स नहीं किया शैंपू अलग था उसने मुझे और टेम्पू को काफी फोर्स किया टेम्पू तो पहले से ही माना हुआ था मैं नहीं माना मैंने कहा मैं साथ चल पड़ूंगा पर मुझे ड्रिंक नहीं करनी हाँ तो हम शेंपू के रूम गए टेंपू और शेंपू ने जम के पी मुझे कोई दिक्कत नहीं थी पर उस दिन के बाद उन दोनों का रवईया बतल गया वो दोनों एक साथ कॉले जाते पर ना मेरा वेट करते ना कॉल पिक करते हम एक बेंच पर तीन बैटते थे अब वो मुझे दूर जाकर बैटते थे मैंने इन चीज़ों को इगनोर किया पर हद तो तब हो गई जब उन दोनों ने मेरे साथ पूरी तरह कनेक्शन खतम कर दिया पूरी कॉलेज लाइफ उन्होंने मुझे से बात किये बगयर गुजार दी मैं जिसने उन दोनों को मिलाया था उन्होंने मुझे सिर्फ इसलिए अकेला छोड़ दिया क्योंकि मैं ड्रिंक नहीं करता अब मुझे अफसोस नहीं था हाँ पर दुख जरूर हुआ क्योंकि उसके बाद मैंने दोस्तों बोला लोगों को पर किसी के साथ दोस्ती नहीं रखी उन दिनों मुझे बातें बहुत चुपती थी जब वो क्लास की लड़कियों के साथ मिलकर मेरे पीट पीछे मेरी बातें करते थे मुझ में कमिया निकालते थे हर चीज मुझे चुपती थी अच्छा फिर फाइनल येर में शेंपू को कॉलेज से रेस्टिकेट कर दिया गया वो ड्रिंक करके कॉलेज आता था फिर टेंपू मेरे कलोज आया पर मैंने उतनी बातें नहीं की एक फिर्ट की बात ये भी है कि शेंपू मुझे साल में एक दो बार अभी भी मैसेज करता है पर सिर्फ पैसे मांगने के लिए ये मेरी रियल लाइफ स्टोरीज है अगर आप और भी केकैसबी की कहानिया सुनना चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बता देना और सबस्क्राइब कर देना अगर नए हो